हेलो स्टूडेंट, मैं एकता सिंह आप सभी का Gyan Chaitanya चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज के इस वीडियो में हम खिलाफत आंदोलन से संबंधित प्रश्नों को देखेंगे। तो शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने खिलाफत आंदोलन का प्रारंभ किया था? नीचे दिए गुट दिए गए कूट का सही चयन करना है। तो यहाँ पर जो सही चयन है वो है शौकत अली और मोहम्मद अली के द्वारा। तो ए और दो जो है वो यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला देखते हैं व्याख्या। खिलाफत आंदोलन भारत में मुख्यतः मुसलमानों द्वारा चलाया गया राजनीतिक धार्मिक आंदोलन था। इस आंदोलन का मुख्य उद्देश्य तुर्की में खिलाफत के पद की पुनः स्थापना करना, कराने के लिए अंग्रेजों पर दबाव बनाना था। खिलाफत आंदोलन प्रारंभ के लिए गठित खिलाफत कमेटी में शौकत अली, मोहम्मद अली, अब्दुल कलाम आज़ाद, हकीम अजमल खां, हसरत मोहानी और डॉक्टर अंसारी शामिल थे। तथापि खिलाफत आंदोलन प्रारंभ का करने का मुख्य श्रेय अली बंधु, शौकत अली और मोहम्मद अली को दिया जाता है। हाजी शरीयतुल्लाह उन्नीसवीं सदी के फराइजी आंदोलन के संस्थापक थे। अगला क्वेश्चन है, खिलाफत आंदोलन के प्रमुख नेता निम्नलिखित में से कौन थे? तो यहाँ पर मोहम्मद अली और शौकत अली जो है, ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, खिलाफत आंदोलन के मुख्य उद्देश्य निम्नलिखित में से कौन से ए, कौन से थे? उद्देश्य वो यहाँ पर पूछ रखा है। तो भारत में मुसलमानों में ब्रिटिश विरोधी भावना उत्पन्न करना, मुस्लिम समाज का सुधार, निर्वाचन पृथक निर्वाचन मंडल की मांग और खिलाफत का रक्षण, आटोमन साम्राज्य की रक्षा और खिलाफत का रक्षण। तो यहाँ पर पहला और जो चौथा है वो यहाँ पर सही है, डी ऑप्शन, डी ऑप्शन यहाँ पर सही है। भारत के मुसलमान तुर्की के सुल्तान को इस्लामी साम्राज्य का खलीफा मानते थे। प्रथम विश्व युद्ध में तुर्की मित्र देशों के विरुद्ध लड़ रहा था। युद्ध के समय ब्रिटिश राजनीतिज्ञों ने भारतीय मुसलमानों को वचन दिया कि तुर्की साम्राज्य को किसी प्रकार समाप्त नहीं होने देंगे, लेकिन युद्ध समाप्त होने के बाद ब्रिटिश सरकार ने तुर्की साम्राज्य का विघटन कर दिया। भारतीय मुसलमान ब्रिटिश साम्राज्य से नफरत करने लगे और उन्होंने तुर्की के आटोमन साम्राज्य की रक्षा और खलीफा को बनाए रखने के उद्देश्य से आरंभ आंदोलन आरंभ किया। तुर्की साम्राज्य के विभाजन के विरुद्ध शुरू हुए खिलाफत आंदोलन ने उस समय अधिक जोर पकड़ लिया जब इसमें गांधी जी सम्मिलित हुए थे, हो गए। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 1919 में अखिल भारतीय खिलाफत सम्मेलन का अध्यक्ष किसने किया था? तो यहाँ पर जो अध्यक्ष महात्मा गांधी जी ने किया था। अंग्रेजों द्वारा तुर्की साम्राज्य का विभाजन करने के विरुद्ध खिलाफत आंदोलन प्रारंभ हुआ। दिल्ली में 23 नवंबर 1919 को होने वाले खिलाफत कमेटी के सम्मेलन की अध्यक्षता महात्मा गांधी को प्रदान की गई। दिसंबर 1919 में हुए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अमृतसर अधिवेशन से खिलाफत आंदोलन और अधिक आंदोलन को और अधिक बढ़ावा मिला। गांधी जी ने इसे हिंदू मुस्लिम एकता के एक ऐसे स्वर्णिम अवसर के रूप में देखा जो आगे सौ वर्षों में नहीं प्राप्त हो सकता था। तदनुसार उन्होंने अंग्रेज़ों के विरुद्ध आंदोलन में भारतीय मुसलमानों का सहयोग प्राप्त करने के लिए खिलाफत आंदोलन का समर्थन किया। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने खिलाफत आंदोलन का समर्थन क्यों किया था? तो गांधी जी ने अंग्रेज़ों के खिलाफ अपने आंदोलन में भारतीय मुसलमानों का सहयोग प्राप्त करना चाहते थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, खिलाफत आंदोलन को समर्थन दिया था तो गांधी जी ने। किसने खिलाफत आंदोलन को हिंदुओं और मुसलमानों की एकता के एक ऐसे अवसर के रूप में देखा जो सौ वर्षों में भी पुनः प्रस्तुत नहीं होगा? तो महात्मा गांधी जी ने देखा था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस एक ने खिलाफत आंदोलन के दौरान हाजी उल मुल्क की पदवी त्याग दी थी? तो आंसर है हकीम अजमल खान ने। तो ये याद रखेंगे, ये नया क्वेश्चन है। हकीम अजमल खान ने खिलाफत आंदोलन के दौरान हाजीक उल मुल्क की पदवी त्याग दी थी। यह पदवी ब्रिटिश सरकार द्वारा उन्हें 1908 में प्रदान की गई थी। अगला क्वेश्चन है, गांधी जी को किसने सावधान किया था कि मुस्लिम नेताओं, धार्मिक नेताओं और उनके अनुयायियों के कट्टरपन को प्रोत्साहित ना दे? तो यहाँ पर सही आंसर है मोहम्मद अली जिन्ना। बी ऑप्शन यहाँ पर सही है। मोहम्मद अली जिन्ना जब वे राष्ट्रवादी थे, मतलब यहाँ पर अब ये आगे जाके जो है ये सांप्रदायवादी होते हैं। अभी यहाँ पर इनका जो स्वभाव है वो राष्ट्रवादी है। वो खिलाफत आंदोलन को देश की स्वतंत्रता के आंदोलन से जोड़ने के विरोधी थे। उन्होंने गांधी जी को राजनीति में धर्म को न लाने की सलाह दी थी। उन्होंने खिलाफत आंदोलन में गांधी जी की भागीदारी के विरुद्ध गांधी जी को सावधान किया था कि वे मुस्लिम धार्मिक नेताओं एवं उनके अनुयायियों के कट्टरपन को प्रोत्साहित न करें। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने महात्मा गांधी की खिलाफत आंदोलन में भागीदारी भागीदारी की भर्त्सना की थी? तो आंसर हो जाएगा M A Jinnah, D option. Mohammad Ali Jinnah ने महात्मा गांधी के धार्मिक नेताओं द्वारा आरंभ खिलाफत आंदोलन में भागीदारी की भर्त्सना की थी, जबकि मौलाना मोहम्मद अली, शौकत अली, अब्दुल कलाम आज़ाद, हकीम अजमल खां और हसरत मोहानी खिलाफत आंदोलन में गांधी जी के प्रमुख सहयोगी थे। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से खिलाफत आंदोलन का परिणाम क्या था? तो इसका जो परिणाम था वो है हिंदू मुस्लिम मतभेदों में कमी आई थी। ए ऑप्शन यहाँ पर सही है। गांधी जी ने खिलाफत आंदोलन को हिंदू मुस्लिम एकता का एक सुनहरा अवसर माना, अतः इस आंदोलन का परिणाम हिंदू मुस्लिम एकता के रूप में सामने आया। तुर्की के प्रश्न पर ब्रिटेन के प्रति आक्रोश में मुसलमानों को हिंदुओं के समीप ला दिया था। अगला क्वेश्चन, वह व्यक्ति जिसने 4 अप्रैल 1919 को दिल्ली की जामा मस्जिद के प्रवचन मंच से हिंदू मुस्लिम एकता पर भाषण दिए थे, तो आंसर हो जाएगा स्वामी श्रद्धानंद।
चार अप्रैल 1919 को दिल्ली की जामा मस्जिद के प्रवचन मंच से स्वामी श्रद्धानंद ने हिंदू मुस्लिम एकता पर लगभग तीस हजार मुसलमानों के समक्ष भाषण दिए थे। अगला क्वेश्चन है, कांग्रेस ने खिलाफत आंदोलन का समर्थन किया था, मुख्यतः यहाँ पर कूट दिया है तो खलीफा की पुनः स्थापना के लिए और मुसलमानों की सहानुभूति प्राप्त करने के लिए। तो यहाँ पर तो यहाँ पर जो ए ऑप्शन है वो यहाँ पर सही हो जाएगा। व्याख्या देखते हैं इसकी। कांग्रेस के खिलाफत आंदोलन का समर्थन खलीफा की पुनः स्थापना के लिए मुसलमानों की सहानुभूति पाने के लिए किया था। गांधी जी ने के अनुसार हिंदू मुस्लिम एकता के लिए स्वर्णिम अवसर था। उन्होंने लिखा कि जब मुसलमानों के लिए महत्वपूर्ण हित खतरे में हो तब यदि हिंदू उनसे दूर रहें तो हिंदू मुस्लिम एकता के बारे में कांग्रेस का कोई अर्थ नहीं रहेगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नांकित में से किस भारतीय नेता ने खिलाफत आंदोलन का समर्थन नहीं किया था? तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर मदन मोहन मालवीय ने। बी ऑप्शन यहाँ पर सही है। सितंबर 1920 में कलकत्ता में हुई अधिवेशन, कांग्रेस के अधिवेशन का प्रमुख मुद्दा जलियांवाला बाग कांड और खिलाफत आंदोलन था। खिलाफत आंदोलन में मदन मोहन मालवीय सम्मिलित नहीं हुए थे तथा उन्होंने इस आंदोलन में कांग्रेस की भागीदारी का विरोध किया था। सितंबर 1919 में अखिल भारतीय खिलाफत कमेटी का गठन किया गया था। अगला क्वेश्चन है 1920 की खिलाफत कमेटी की सभा जिसने गांधी जी को असहयोग आंदोलन के नेतृत्व को संभालने का अनुरोध किया था, वह किस शहर में हुई थी? तो आंसर है इलाहाबाद, इलाहाबाद में हुआ था। व्याख्या देखते हैं। गांधी जी ने 1920 में खिलाफत कमेटी को अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ असहयोग आंदोलन छेड़ने की सलाह दी थी। जून 1920 में खिलाफत कमेटी ने इलाहाबाद में इस सलाह को स्वीकार किया तथा गांधी जी को आंदोलन की अगुवाई करने का अधिकार सौंपा। सितंबर 1920 में कलकत्ता के अधिवेशन में लाला लाजपत राय की अध्यक्षता में असहयोग आंदोलन के प्रस्ताव को स्वीकार किया गया था। तो उन्नीस का बीस का जो कलकत्ता अधिवेशन है वो लाला लाजपत द्वारा किया गया था, अध्यक्षता उन्होंने की थी। अगला क्वेश्चन है, इस मिसाल में हम मुसलमानों को हिंदुओं से भिड़ा नहीं पाए, निम्नलिखित में से कौन सी एक घटना से एचिनसन के इस कथन का संबंध है? तो यहाँ पर जो है खिलाफत और असहयोग, खिलाफत और असहयोग, सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाता है। एचिनसन की टिप्पणी, उक्त टिप्पणी खिलाफत और असहयोग आंदोलन 1919 और 22 के संदर्भ में थी। ध्यातव्य है कि तुर्की के प्रश्न पर ब्रिटेन के प्रति आक्रोश में मुसलमानों को हिंदुओं के समीप ला दिया था। मोहम्मद अली ने घोषणा की थी कि वह मुसलमान पहले हैं और भारतीय बाद में। अगला क्वेश्चन है 1921 में का मोपला आंदोलन शाखा थी, तो ये शाखा थी खिलाफत आंदोलन की। केरल प्रांत के मालाबार जिले में मोपला काश्तकारों के आंदोलन मुख्यतः लगान एवं बेदखली को लेकर थी। जमींदार जब चाहते उन्हें भूमि से बेदखल कर देते, जब चाहते मनमाना लगान वसूलते। दूसरी ओर वहाँ खिलाफत आंदोलन भी अपनी जड़ें जमाता जा रहा था। हालात ये हो गए कि खिलाफत आंदोलन एवं काश्तकारों की बैठक में फ़र्क करना मुश्किल हो गया। इस तरह दोनों आंदोलनों, आंदोलन एक दूसरे में सम्मिलित हो गए, यानी समा गए। तो स्टूडेंट आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।